ओम शांति। आजकल का जो वर्तमान समय चल रहा है, हर इंसान भयभीत है, चिंताग्रस्त है, टेंशन में है, डिप्रेशन में है, कई तो बहुत डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो कैसे भी सिचुएशन हो, हम अपने मन को कैसे हल्का रखें। देखो, मन हल्का रहता है ना, तो मन का प्रभाव तन पर पड़ता है। तो आप खुद भी देख लीजिए, जब आपका मन भारी है या आप किसी भी बात पर उदास हैं, तो कोई भी आसपास, भले शादी का माहौल ही क्यों ना हो घर में, और आप उदास हैं किसी बात को लेकर, तो इतनी खुशी के समय पर भी आपको उस खुशी का एहसास नहीं होता, आप उस खुशी को अनुभव अच्छे से नहीं कर पाते। और कोई आपसे मजाक भी करेगा तो आप बल्कि आपको वो भी अच्छा नहीं लगता उस समय, क्योंकि बल्कि हम क्या बोलते हैं, प्लीज़ मुझसे बात नहीं करो, मेरा मूड ठीक नहीं है, है ना। तो अब हर चीज़ में ये तो थी अच्छा फंक्शन है घर में, फिर भी मेरा मूड ऑफ है। तो मूड ऑफ किसी बात को लेकर होगा ना, किसी सिचुएशन को लेकर होगा, या किसी ने कुछ हमें कह दिया होगा जिससे हम हर्ट हो गए और उसी बात को मैंने पकड़ लिया। तो अब अपने मन का ही ध्यान रखना है कि मेरा मन खुश रहे। कहते ना, हाँ आज मैं बहुत खुश हूँ, तो शरीर थोड़ी खुश होता है। खुश क्या होता है? देखो, तन और मन दो चीजें हैं। अगर मेरा मन भी ठीक है और तन भी निरोगी है और मन भी खुशी है, मन में उमंग उत्साह है, तो क्या होगा? तब लगेगा संपूर्ण जिंदगी का आनंद। और तन स्वस्थ है लेकिन किसी वजह से मन ठीक नहीं है, मन में कुछ कुछ ऐसा चल रहा है जो अच्छा नहीं लग रहा, तो उसमें क्या होगा, आप उस खुशी को एंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो मन का ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है। शरीर तो इतना बड़ा है, उसको स्वस्थ रखने के लिए हम सभी बहुत एक्सरसाइजेस करते हैं, डाइटिंग करते हैं, अपने भोजन का भी ध्यान रखते हैं, फिजिकल एक्सरसाइज भी करते हैं, योगा करते हैं, एरोबिक करते हैं, या कहीं घूमने चले जाते हैं, लॉन्ग वॉक करते हैं, जॉगिंग करते हैं, सो मेनी थिंग, स्विमिंग करते हैं, जिम जाते हैं। ये सब क्या है? अपने शरीर को ठीक रखने के लिए फिजिकल एक्सरसाइजेस। इसमें हम सब एक्सपर्ट हैं, कॉन्शियस भी हैं, तो इसके लिए ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये हमारी ये हमारी नेचुरल नेचर बन गई है। हमने इसके लिए सुबह मॉर्निंग में थोड़ा टाइम स्पेयर रखा हुआ है कि कुछ भी हो जाए हम वॉक करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, अपने शरीर के लिए समय देना है। अब आप सुनिए, अपने मन को ठीक रखना है, उसके लिए आपने समय दिया है, फिक्स किया है कि आज मैं सुबह सुबह अपने मन को फिक्स कर लूं कि मुझे खुश रहना है, ऐसा आपने प्लान किया? नहीं करते। फिजिकल करते हैं लेकिन मन के लिए हम इतना सब कुछ नहीं करते। हाँ, कुछ लोग योगा करते हैं, वो भी फिजिकल योगा ज़्यादा करते हैं। मन को मेडिटेशन के द्वारा हम खुश रखें, एनर्जाइज करें, ये सब हम लोग नहीं करते। हम सोचते हैं इसके लिए टाइम ही नहीं है, ज़रूरत ही नहीं है, तो हम उसको क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। लेकिन मन को स्वस्थ रखना, मन को शक्तिशाली रखना तन से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कहने का मतलब है ये है कि मन खुश होता है और पावरफुल होता है तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट हमारी बॉडी पर पड़ता है। अब आप देखिए, मन कमज़ोर है, उदास है, मन से कमज़ोर महसूस कर रहे हो, तो सर्दी आ गई, अचानक से ठंड आ गई, तो पता क्या है, मन कमज़ोर होता है ना, ठंड हमें पकड़ लेती है, तो अच्छा खासा शरीर को भी बुखार आ जाता है। लेकिन मन शक्तिशाली है तो तन शक्तिशाली आप ही हो जाएगा, क्योंकि मन से जो शक्ति वाइब्रेशन निकलती है वो हमारे पूरी बॉडी पर प्रभाव डालती है। तो हमारा मन शक्तिशाली है तो तन ऑटोमेटिकली उसमें रेजिस्टिंग पावर होती है, तो हम बीमार नहीं होते। तो अब हमें ध्यान रखना है कि हम मन को कैसे खुश रखें। अब हम बाहरी चीज़ों का ध्यान देते हैं मन को खुश रखने के लिए। बाहरी हमारे कुछ ऐसे हमने पॉइंट्स बना रखे हैं, रिसोर्स बना रखे हैं कि हम वहाँ जाते हैं और वो करने के बाद हमारा मन कुछ समय के लिए खुश हो जाता है, है ना? तो हम रिफ्रेश हो जाते हैं। होता है रिफ्रेश होना। अब जैसे कभी-कभी होता है हमारे ऑफिस की छुट्टियां हैं, बच्चों की छुट्टियां हैं, तो हम हिल स्टेशन पे चले जाते हैं या अपने रिलेटिव्स के यहाँ चले जाते हैं।
हाँ, तो क्या हो गया, चेंज हो गया। तो चेंज होने से क्या होता है, मन रिफ्रेश हो जाता है, क्योंकि वही दिनचर्या में हम जो चल रहे होते हैं उससे हमारा रूटीन चेंज हो गया, लोग चेंज हो गए, स्थान चेंज हो गया, तो मन रिफ्रेश हो जाता है। लेकिन जब हम वापस अपने स्थान पर आते हैं, फिर वही थोड़े दिन के बाद फिर हम वैसे के वैसे हो जाते हैं। लेकिन मन तो सदा ठीक रखना है, तो उसका एक तरीका तो होता है मेडिटेशन। मन को भी संपूर्ण तरीके से स्वस्थ रखने के तरीके लेने होंगे और उसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है आपको। एक तो आप आदत डालो कि थोड़े समय के लिए एकांत में बैठो। जो भी आप कार्य व्यवहार करते हो, जो भी परिवार के साथ रहते हो, सब चीज़ के लिए थोड़ी देर के लिए डिस्कनेक्ट हो जाओ और अपने को अकेला रख लो। मैं और मेरा मन, मतलब मैं अपने मन से बातें कर रही हूँ खुद, तब मुझे मेरा मन क्या हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा। तो कहते हैं ना एकांतवासी। अब आप देखिए जो ये ऋषि मुनि होते हैं, है ना, वो क्या करते हैं, वो कहाँ रहते हैं, एकांत में ही रहते हैं। तो उनमें वो शक्ति होती है कि वो आगे पीछे के समय क्या होने वाला है वो भी पहचान लेते हैं। तो एकांतवासी बनना, तो हमें इतना सब कुछ तो नहीं करना है, हाँ, लेकिन अपनी डेली लाइफ में थोड़ा सा समय अपने लिए निकालो। कहते भी है ना कि हम घर वालों के लिए करते हैं, ऑफिस में करते हैं, हमें समय कहाँ मिलता है। जैसे फिजिकल एक्सरसाइज के लिए समय निकालते हो, इसलिए आप सुबह, और सबसे अच्छा टाइम है एकांत में अपने लिए समय निकालने का, मॉर्निंग टाइम। जब फैमिली मेंबर्स भी सो रहे होते हैं, थोड़ा सा जल्दी उठने की आदत डालेंगे तो आप बहुत हेल्दी रहेंगे। क्योंकि जब हम जल्दी मॉर्निंग में उठते हैं तो वातावरण बड़ा पावरफुल होता है और चार्ज्ड होता है। आप देखिए डे टाइम में कैसा वातावरण होता है, चारों तरफ से नॉइज़, ट्रैफिक पॉल्यूशन, लोग जो सोच रहे होते हैं, जो एक्टिविटी कर रहे होते हैं। आजकल लोग मैक्सिमम कैसा सोच रहे होते हैं बताओ, वेस्ट या नेगेटिव। तो वो जो सोच रहे होते हैं वो एनर्जी भी वायुमंडल में फैल रही होती है। तो अब वायुमंडल में वाइब्रेशंस कैसी होंगी दिन दिन के समय, आप बताओ। तो जब सुबह सुबह हम उठ उठते हैं, मैक्सिमम लोग सो रहे होते हैं, तो उनके मन क्या होते हैं, शांत। तो वो वाइब्रेशंस खत्म। और पूरी रात जब शांत होते हैं तो ट्रैफिक भी कुछ नहीं चल रहा होता है, तो ट्रैफिक पॉल्यूशन भी खत्म।
सब लोग स्लीपिंग मोड में होते हैं। उस समय अगर आप उठ जाएं और अपने आप एकांत में बैठ जाएं तो आप चार्ज हो जाएंगे, आपका मन चार्ज हो जाएगा और वो जो मन चार्ज होगा वो पूरे दिन काम करेगा। आप करके देख लीजिए, शाम तक आप अपने आप को फ्रेश फील करेंगे। दूसरा, सुबह उठकर जब आप उठते हैं पहले तो परमात्मा को गुड मॉर्निंग करें तो सबसे ही अच्छा, शुरुआत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा, आप अपने मन में सुबह उठते ही कुछ अच्छे से पॉजिटिव संकल्प करो, पॉजिटिव थॉट अपने मन में क्रिएट करो। ये भी कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल, मैं एक शक्तिशाली आत्मा हूँ, ये भी पॉजिटिव संकल्प है। दूसरा, ऐसे सोच सकते हो, मैं संपूर्ण स्वस्थ हूँ। मतलब जो आप अपने को देखना चाहते हो उस संकल्प को सुबह सुबह उस थॉट को अपने मन में लेकर आओ। उठते ही उठते ही उसका कारण है और I am a powerful being, मैं सब कुछ कर सकती हूँ। इस तरह के जो भी संकल्प आपको लगता है मेरे लिए अच्छे हैं, पॉजिटिव, वो आप अपने मन में लेकर आओ। उस समय क्या होता है, उठते ही उठते ही दस मिनट के अंदर उसमें क्या होगा कि दस मिनट के अंदर हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड होता है वो एक्टिव होता है। जो भी संकल्प, जो भी थॉट उस समय आप क्रिएट करते हैं वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चले जाते हैं। तो अगर पॉजिटिव और पावरफुल संकल्प, थॉट आपने क्रिएट किए तो सबकॉन्शियस माइंड ओपन होता है, वो उसमें चले जाएगा, तो आपका पूरा दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। पूरे दिन उसका प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है और हम टायर्ड भी नहीं होंगे, एक्टिव रहेंगे। क्योंकि शुरुआत दिन की, कहते भी ना, दिन की शुरुआत अच्छी होनी चाहिए। ये इसीलिए कहते हैं कि दिन की शुरुआत अच्छी हो गई तो बस पूरा दिन अच्छा ही गुजरेगा। तो दिन की शुरुआत को आप ऐसे अच्छा कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ करना है आपको, मेहनत करनी है, कुछ नहीं करना। एकांत में अपने से बातें करने की आदत डालें, सिर्फ अपने से, अपने लिए, अपने लिए ही सोचना है, अपने बारे में सोचना है, अपने से बात करनी है। इससे मन आपका शक्तिशाली बनेगा।
और पॉजिटिव संकल्प सोचो सुबह सुबह। तो आप जैसे मोबाइल को हम सुबह सुबह चार्ज करते हैं ना, देखो मोबाइल को हम सुबह सुबह चार्ज कर लेते हैं, फुल चार्ज हो गया, शाम तक काम करता है ना, फिर चार्ज करने की ज़रूरत पड़ती है? नहीं पड़ती है। हम भी बेफिक्र, मोबाइल चार्ज है, काम कर रहा है। ऐसे ही सुबह सुबह जैसे हम मोबाइल को चार्ज करते हैं प्लग इन करके, ऐसे ही हम उस परमात्मा की याद में ही बैठ जाएं और अपने आप से बातें करें एकांत में, और अच्छे अच्छे दो चार थॉट्स क्रिएट करें अपने अंदर पॉजिटिव। तो क्या होगा, मेरा मन जैसे मोबाइल चार्ज होता है ऐसे ही मेरा मन सुबह सुबह चार्ज हो जाएगा। और वो मन जैसे मोबाइल को पूरे दिन आप यूज़ करते हो फ्रीली, आपको सोचना पड़ता है ये चार्ज है या डिस्चार्ज है, पता है शाम तक चलेगा ही चलेगा। ऐसे ही मेरा मन भी सुबह चार्ज हो जाएगा और शाम तक चलेगा। कोई भी सिचुएशन आएगी, कोई परिस्थिति आई, किसने कुछ कह दिया, उन चीज़ों का प्रभाव मेरे पर ज़्यादा नहीं पड़ेगा। तो इट इज़ वेरी इजी, मुश्किल तो नहीं है ना, सहज है, कर सकते हैं। बस थोड़ा सा जल्दी उठो, जब सारे सो रहे हों उठ जाओगे तो परमात्मा से भी कनेक्ट हो जाओगे। वो भी हमें देखता है, मेरे बच्चे सुबह मेरे को कितना कोई याद कर रहा है, कौन-कौन याद कर रहा है, तो हम उससे भी कनेक्ट हो जाते हैं। तो इस तरह से मन को शक्तिशाली बना सकते हैं। तो जब मन शक्तिशाली होगा तो सब ठीक होगा। तो ये तरीका आप अडॉप्ट करें तो मन में खुशी रहेगी, हर कार्य में कुशलता भी मिलेगी, सफलता भी होगी। ओम शांति।